ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको दो महायोगों के बारे में जानकारी दूँगा। यह योग 29 तारीख शुक्रवार को पढ़ रहे हैं। अगर 29 तारीख शुक्रवार के दिन ऐसे योग पढ़ते हैं और वो भी सावन के महीने में तो काफ़ी सालों के बाद में यह योग आते हैं। इस दिन अगर आप एक दीपक भी जला देते हैं तो आपकी मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी। भगवान प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करेंगे। श्रावण मास का महीना भगवान शिव का प्रिय महीना है। भगवान शिव की पूजा की जाती है, शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाए जाते हैं, भगवान का अभिषेक किया जाता है और भगवान प्रसन्न होकर के सभी मनोकामनाएँ पूरी करते हैं। उसमें भी अगर ऐसे योग पढ़ते हैं, पुष्य योग और सिद्ध योग तो यह योग बहुत ही शुभ माने जाते हैं। पुष्य नक्षत्र हो, सिद्ध योग हो तो ऐसे योग काफ़ी समय के बाद में पढ़ते हैं। इस दिन आपको कुछ निम्न उपाय करने हैं, जिससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। इस दिन आठ राशियाँ बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। सभी राशि वाले कोई भी इच्छा बोल करके आप ये उपाय करें। आपको पाँच दीपक बना करके तैयार करने हैं, आटे के पाँच दीपक बना के तैयार करने हैं और यह शाम के समय आपको उपाय करना है। आटे के पाँच दीपक बना करके तैयार कर लें, या तो आप ये दस बजे से पहले, सुबह दस बजे से पहले कर लें उपाय, या फिर शाम को करें। दस बजे से पहले कर लें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि उसके बाद पुष्य जो नक्षत्र है वह समाप्त हो जाएगा नौ सत्ता सैंतालीस के बाद, तो उससे पहले कर लें तो आपको विशेष लाभ मिलेगा। सबसे पहले भगवान शिव जी का अभिषेक करना है। अभिषेक करने के बाद में एक बेलपत्र पर थोड़ी सी भस्म और गाय का घी लगाकर उसके ऊपर चावल रख करके भगवान शिव को अर्पण कर देंगे। उसके बाद भगवान के सामने दीपक जला देना है। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करना है और सफेद मीठा भगवान शिव को अर्पण कर देना है। उसके बाद दूसरा दीपक माता पार्वती के सामने जलाना है। माता पार्वती के सामने दीपक जलाएँ और माता पार्वती को चुनरी उड़ा दें। उनके सामने केले के फल रख दें अपनी इच्छा बोल करके। तीसरा दीपक आपको माता दुर्गा के सामने जलाना है। माता दुर्गा से प्रार्थना करनी है और माता दुर्गा को एक नारियल भेंट स्वरूप अर्पण करना है। इससे आपके मन में जो भी कामना है वह मनोकामना पूरी होगी। चौथा दीपक आपको माता लक्ष्मी के सामने जलाना है और माता लक्ष्मी को ग्यारह गुलाब के पुष्प अर्पण करेंगे और मीठा अर्पण करेंगे। और पांचवा पुष्प दीपक आपको भगवान विष्णु के सामने जलाना है और भगवान विष्णु से प्रार्थना करनी है कि हमारी मनोकामना पूरी हो। ये पाँच दीपक आपको जलाने हैं। भगवान के सामने भी नैवेद्य अर्पण करें, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। यह उपाय बहुत ही चमत्कारी है। मेष राशि, वृषभ राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, कन्या राशि, तुला राशि, मकर राशि, कुंभ और मीन राशि, ये राशियाँ हैं जो इस दिन बेहद ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली हैं।
यह योग बहुत बड़ा योग है। इस दिन आप जो भी इच्छा बोल करके, अपनी जो भी मनोकामना बोल करके दीपक जलाएँगे, वह आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। तो आपको टाइम का ध्यान रखना है, सुबह छः बजे से लेकर के और पौने दस बजे के बीच में, नौ सैंतालीस के बीच में आप ये उपाय कर लें। नहीं तो आप शाम को भी कर सकते हैं, अगर सुबह करते हैं तो जल्दी जल्दी आपकी मनोकामना पूरी होगी। बहुत बड़ा योग है। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को दबाएँ। ओम नमः शिवाय।